जी हाँ फ्रेंड, आप भी इस तरह से फ़ोटो बनाना चाहते हैं, आप देख सकते हैं ये ए फोर साइज़ में है और ये चार by six, four by six sorry. तो इस किस तरह से ये बना सकते हैं, अगर आप भी सोच रहे हैं कि मैं मोबाइल से ही बना लूँ passport size photo, आपका भी शॉप है, स्टूडियो चलाते हैं, तो इस वीडियो पे आप सही क्लिक किए हैं। बस बस इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना होगा फ्रेंड, क्योंकि जब तक इस वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। ये ए फोर साइज़ में हो या फोर बाई सिक्स में ये जो फ़ोटो बनाते हैं पासपोर्ट साइज़ का photo, photo स्टूडियो वाले जो हैं आप उधर खिंचाने जाते हैं तो इस तरह से आपको बना के देता है, ठीक है। वाइट बैकग्राउंड हो या ब्लू बैकग्राउंड या रेड बैकग्राउंड, तो ये आप खुद ही कर सकते हैं मोबाइल से ही सारा काम मैं आपको बताने वाला हूँ। इसमें कंप्यूटर और लैपटॉप का कोई झंझट नहीं है। अब जो है कंप्यूटर अभी कौन चलाता है फ्रेंड, क्योंकि आपको पता होगा सारा चीज़ जो है मोबाइल से ही हो चुका है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देख लीजिए, मैं मोबाइल से ही बताने वाला हूँ अभी किस तरह से जो है आप अपना passport size photo बनाएंगे। आपको क्या करना है फ्रेंड, ये देखिए ये जो है फेस ऐप जो है आपको एक डाउनलोड कर लेना है और दूसरा ये वाला एप्लीकेशन passport photo, ये वाला आप सर्च कीजिएगा ना प्ले स्टोर में तो मिल जाएगा। ये दोनों एप्लीकेशन आपको वीडियो के लास्ट में डाउनलोड कर लेना है। पहले आप ये वीडियो पूरा देख लीजिए। तो चलिए ये मेरा दोनों एप्लीकेशन पहले से डाउनलोड करना है। अभी हम कस्टमर का पहले फ़ोटो खींच लेते हैं। ये देखिए हम पहले से खींच के रखे फ्रेंड, ठीक है। आपको भी इस तरह से खींच लेना है। तो अभी इसका जो है हम पहले बैकग्राउंड चेंज करेंगे। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, फेस ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। इसमें ही हम बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। तो किस तरह से चेंज करेंगे, ये देखिए ये हमारा फ़ोटो है, इसको पहले हम शेयर कर देंगे फेस ऐप में, या सेंड कर देते हैं। नीचे में देखिए शेयर का आइकन दिख रहा है, ये देखिए नीचे में, यहाँ से हम इसको फेस ऐप में पहले लेके चलते हैं और वहाँ पे क्या करेंगे, बैकग्राउंड को हटा के जो भी कस्टमर का पसंद हो, कस्टमर बोलते हैं रेड चाहिए, ब्लू चाहिए, या वीज़ा के लिए होता है तो वाइट बैकग्राउंड होता है, तो यहीं से आपको इसी एप्लीकेशन से करना है। तो नीचे में देखिए इस तरह से इंटरफेस दिखेगा, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल इस तरह से करेंगे तो यहाँ देखिए बैकग्राउंड लिखा हुआ है, बैकग्राउंड पे क्लिक करना है और बैकग्राउंड पे जैसे क्लिक करेंगे ये देखिए एक और लाइन आपको नीचे में दिखेगा। तो इस तरह से स्क्रॉल करेंगे ये लेफ्ट साइड में, तो आप यहाँ देखिए ये कलर, ये जो है ना कलर पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर में देखिए बहुत सारा कलर दिखेगा, तो आपको क्या करना है, कस्टम वाले पे क्लिक करना है। ये देखिए कस्टम है, कस्टम पे क्लिक करना है और ऊपर में देखिए रेड कलर अभी आ गया, ये हमारा रेड कलर है। अभी यहाँ से ब्लू चाहें तो ब्लू आप कर सकते हैं। ये देखिए अगर वाइट चाहिए तो वाइट कर सकते हैं, क्योंकि वाइट जो है वीज़ा के लिए होता है, ठीक है। तो हम मैं आपको बता दिया हूँ जैसा कस्टमर का रिक्वायर्ड है। अभी हम रेड कलर का बनाने वाले तो हम रेड पे क्लिक करेंगे, ये देखिए और फेस भी थोड़ा रेड हो रहा है, तो ये देखिए थोड़ा सा जो दिख रहा है इसको माइनस कर सकते हैं, ये देखिए माइनस कर देंगे, ये देखिए थोड़ा वाइट हो गया। अभी नीचे में देखिए अप्लाई है, अप्लाई पे क्लिक करना है। तो ये देख सकते हैं हमारा बैकग्राउंड तो रिमूव होके अभी रेड कलर का हो गया, ठीक है। अभी यहाँ से सेव कर देना है, ये देखिए ऊपर में सेव है, आपको सेव वाले पे क्लिक करना है। ये देखिए सेव सक्सेसफुली हो चुका है, ये हमारा गैलरी में आ चुका है, ठीक है। अभी आपको बैक चले जाना है और दूसरे नंबर का जो आपको काम पड़ने वाला है, दूसरे नंबर का एप्लीकेशन ये वाला passport photo, ठीक है, प्ले स्टोर में सर्च कर लीजिएगा। तो चलिए हम इसको ऑन करते हैं। इसको जैसे ही ऑन करेंगे तो ये देखिए इस तरह से इंटरफेस <clears throat> इसको जैसे ही ऑन करेंगे फ्रेंड तो ये देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए न्यू फ़ोटो लिखा हुआ है ना, तो आपको न्यू फ़ोटो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना एक साइज़ बनाना पड़ेगा फ़ोटो का, क्योंकि फ़ोटो का कभी बड़ा साइज़ कर देंगे तो अच्छा नहीं दिखेगा। नीचे में आपको देखिए ये जो लिख रहा है ना प्लस वाले जो आइकन दिख रहा है एड योर ओवन साइज़, आपको पहले प्लस वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक आपको साइज़ अपना बनाना है, ठीक है। साइज़ बनाने के लिए यहाँ देखिए सेंटीमीटर पे पहले क्लिक करना है, ठीक है। सेंटीमीटर पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ विड्थ है, एक है हाइट, तो विड्थ में आपको जो है थ्री पॉइंट जीरो जीरो देना है, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा। और जो हाइट में है थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर, इसको आप स्क्रीनशॉट मार लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए हमारा ये जो है ये साइज़ है और अभी हम इसको क्या करेंगे, नीचे में देखिए डन है, ठीक है। इस पर डन पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये 300 डी पी आई पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है, 300 डी पी आई पे ओके पे हम जैसे क्लिक करेंगे ये देखिए एक हमारा जो है ये फ्रेम का जो है ये साइज़ बन गया, ठीक है। इसमें जो है बिल्कुल नहीं ज़्यादा बड़ा फ़ोटो आएगा, नहीं ज़्यादा छोटा आएगा, नॉर्मल फ़ोटो निकलेगा जो कि हर जगह चल रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए गैलरी पे क्लिक करना है, क्योंकि मैंने जो है रेड कलर का बैकग्राउंड जो बनाया है वो हमारा गैलरी में सेव हो चुका है फेस ऐप के थ्रू। तो वो गैलरी से हम फ़ोटो उठाएंगे, तो यहाँ गैलरी पे क्लिक करना है और गैलरी पे जैसे क्लिक करेंगे तो ऊपर में थ्री लाइन पे क्लिक करके यहाँ इमेज पे क्लिक करना है। ये इमेज पे आप जैसे क्लिक करोगे ना, ये देखिए फेस ऐप का मेरा फोल्डर आ जाएगा, आपका भी ऐसे ही आएगा। तो ये वाला फ़ोटो मैंने बनाया आपके सामने में, तो आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। तो फाइनली आप देख सकते हैं ये हमारा फ़ोटो मैंने सिलेक्ट किया। उसके बाद नीचे में देखिए स्टार्ट एडिटिंग, नीचे में लिख रहा है ना स्टार्ट एडिटिंग, इस पर क्लिक करना है। और ये देखिए यहाँ से जो है फ़ोटो को यानी सीधा कर सकते हैं, अगर टेढ़ा फ़ोटो होगा तो। अभी हमारा बिल्कुल सीधा है। यहाँ नेक्स्ट पे फिर से क्लिक करना है और उसके बाद ये देखिए आपको एक जो है फ्रेम खुलेगा ऑटोमेटिक, ये देख लीजिए। तो ये छोटा सा जो हाथ जैसे दिख रहा है ना आइकन, ये देखें, इस पर क्लिक करके आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा बड़ा करना है और दोनों कंधा को सेम सेम मिलाना है, ओके। ये देखिए हमारा दोनों कंधा को मिला लेता हूँ सेम सेम, दोनों एक बराबर होनी चाहिए आपको, ठीक है। ऊपर में भी देख लेना है। उसके बाद क्रॉप पे क्लिक कर देना। ये देखिए क्रॉप पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद ये देखिए यहाँ पे कंट्रास्ट आएगा, थोड़ा इसको थोड़ा सा बढ़ाना है, ठीक है। आप अपना हिसाब से कर लीजिएगा। देखिए थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो थोड़ा सही दिखेगा, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है और ये देखिए इस तरह से आएगा आपके सामने में, ओके। तो यहाँ पे आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना, ठीक है। नीचे में आप देख सकते हैं ये देखिए बैकग्राउंड बोलेगा कलर हटाने के लिए, इस पर बिल्कुल क्लिक नहीं करना है, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको सेव कर देना है। ऊपर में देखिए सेव पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भाई साहब आपको दो सेटिंग करना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओके। तो वो दो सेटिंग कौन सा है, यहाँ पे एक आउटलाइन जो है करना है, एड आउटलाइन। देख सकते हैं ये जो साइड साइड का जो बॉर्डर दिख रहा है ना ब्लैक कलर का, इससे फ़ोटो बहुत ही खूबसूरत बनती है, ठीक है। तो ये ब्लैक कलर का बॉर्डर ज़रूर लगाना है, ठीक है। ये तो बहुत मोटा है फ्रेंड, इसको हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं।
यहाँ देखिए ये जो है ना, इसको माइनस प्लस करेंगे, देखिए ये थोड़ा सा आपको जो है पतला लाइन देना है ताकि खूबसूरत लगे। ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है, तो इस तरह से देना। उसके बाद डन पे क्लिक करना है, ठीक है, ये सब हो जाएगा। देखिए मेरा बॉर्डर कितना अच्छा दिख रहा है। यहाँ देखिए डन पे क्लिक करेंगे, डन पे जैसे क्लिक करेंगे तो एक और सेटिंग है फाइल साइज़। ये जो है आपको पूरा फाइल साइज़ जो है एच डी रखना है। ये देखिए माइनस नहीं करना, ठीक है, इसको पूरा फुल रखना है, ठीक है, ताकि आपको एच डी क्वालिटी में फ़ोटो सेव हो, ठीक है। ये देखिए तो यहाँ पर फुल रख दिया मैंने। उसके बाद यहाँ सेव पे क्लिक करना है। सेव पे जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड, एक सेटिंग और रह गया है, ठीक है। अब आपको पेपर सिलेक्ट करना है, आपका प्रिंटर में कौन सा पेपर है, ए फोर का है या फोर बाई सिक्स का है, तो वो सिलेक्ट करने के लिए आप नीचे में देखिए, ठीक है, नीचे में जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपको इस वाले पे आपको यहाँ पे ए फोर साइज़ का है और ये फोर बाई सिक्स का है, तो हमारा फोर बाई सिक्स है, ठीक है। आपका ए फोर हो तो ए फोर सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम चलिए ए फोर सिक्स पे हम आपको दिखा देते हैं, सॉरी फोर बाई सिक्स पे हम दिखा देते हैं। उसके बाद इस तरह से इंटरफेस आएगा, आप देख सकते हैं ये हमारा जो है पूरा फ़ोटो आ चुका है, बारह फ़ोटो बैठा है भाईजान, ठीक है। अभी इसमें कस्टमर का आठ फ़ोटो चाहिए तो इसको कम कर सकते हैं, ठीक है। कम करने के लिए यहाँ नीचे देखिए ये जो है ना माइनस है, ये देखिए माइनस वाले पे क्लिक करना है। तो हम चलिए माइनस वाले पे क्लिक करते हैं, ये देखिए कम हो गया फ़ोटो, ठीक है। अब इसको अच्छे से बैठाना है क्योंकि गैप भी देना है, तो नीचे में देखिए रोटेट का एक आइकन है बगल में, रोटेट पे क्लिक करना है। उसके बाद ये देखिए थोड़ा बीच बीच में गैप ज़रूर देना है क्योंकि जब हम कैंची से कट करेंगे तो जगह भी होनी चाहिए ना। तो नीचे में देखिए गैप जो लिखा हुआ गैप वाले जो प्लस है उस पर जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा ये देखिए गैप बन गया हमारा, क्योंकि हम बीच में इसे कटिंग करेंगे तो साइड साइड से वाइट बॉर्डर भी आएगा तो और अच्छा दिखेगा। तो आपको ये ध्यान ज़रूर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये सारा जितना भी हो जाएगा ऊपर में सेव है, आपको सेव कर देना है। फिर से यहाँ सेव फ़ोटो पे आपको क्लिक कर देना है और ये फाइनली हमारा सेव हो चुका है। हम गैलरी में जाके देखते हैं, तो देखते हैं वो गैलरी में आया कि नहीं। तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं ये गैलरी में हमारा आ चुका है। अभी इसको आप अपना डेस्कटॉप में, लैपटॉप में सेंड कर लीजिए, वहाँ से प्रिंट निकाल सकते हैं, या हमारा तो डायरेक्ट प्रिंटर मोबाइल से ही कनेक्ट है, देख सकते हैं। अगर आपका हो तो मोबाइल से भी यहाँ जो भी आपका कैनन का प्रिंटर होगा, हमारा तो कैनन का है देखिए, तो हमारा इस वाले एप्लीकेशन से हम निकाल सकते हैं। और फ्रेंड एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए ये हमारा एक फ़ोटो है कस्टमर का, कितना काला फ़ोटो लग रहा है, देख सकते हैं। इसको गोरा भी बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मान लो कि फेस में दाग धब्बा होगा, ये भी हटाना ज़रूरी है। वीडियो तो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, डिस्क्रिप्शन में आप जाइए, वीडियो के नीचे में क्लिक करिए, वहाँ जाके वो वीडियो जो है आप देख लो, इसका जो है फेस जो है गोरा किस तरह से करोगे, दाग धब्बा को कैसे हटाओगे। और फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। आपको इसी तरह का वीडियो मिलेगा, आपको ही फ़ायदा होगा हमारे चैनल से। बेल आइकन को ऑल पे रख लीजिएगा और वो वीडियो जाके देख लो, ठीक है। ये जो है इसका गोरा करने वाला जो है, इसका धाग धब्बा किस तरह से हटा सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा।